ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। दो दिनों में दो अदाकारों की इस दुनिया से एग्जिट बहुत कुछ बयान करती है। इरफ़ान खान महज तिरपन साल की उम्र में अपने चाहने वालों को अलविदा कह गए। मुख्तलिफ किरदारों में बड़ी आसानी से ढल जाता था। मानो सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, तीनों खान इसमें समाये हुए हों। अगर दोनों इरफ़ान खान और ऋषि कपूर दोनों अदाकारों पर नजर डाले तो इनकी फिल्मों का किरदार भी मखसूस पैगाम दे जाता था। 1988 में जब मीरा नायर की फिल्म सलाम बॉम्बे दुनिया भर में धूम मचा रही थी तो शायद ही किसी की नज़र उस दुबले पतले अठारह बीस साल के लड़के पर गई हो जो महज कुछ सेकंड के लिए स्क्रीन पर आता है और चला जाता है। सलाम बॉम्बे से अंग्रेजी मीडियम तक खास कर कई फिल्में बहुत सारी हैं इरफ़ान खान की, लेकिन खासकर अगर हैदर फिल्म का किरदार वही दूसरी ओर मेरा नाम जोकर के राजा से मुल्क फिल्म के मुराद अली मोहम्मद तक के सफ़र में फिल्मों के जरिए मौजूदा हालात को भी मंजर आम पर लाने की कोशिश की इरफ़ान खान और ऋषि कपूर ने। इरफ़ान खान के कई किरदार जिसमें मुल्क के मौजूदा हालात को बयान करने की कोशिश की गई, खासकर जब सिस्टम से हताश और बंदूक उठा चुका पान सिंह बोलता है कि बिहड़ में बागी होते हैं, डकैत मिलते हैं पार्लियामेंट में, तो थिएटर में पड़ने वाली तालियां सिर्फ इस डायलॉग पर नहीं थी। अपने एक्टिंग से इरफ़ान खान ने हमें यह यकीन दिलाया था कि उन्हीं की बात सही है, भले ही वो आप जानते हो कि यह सही नहीं है। या फिर हैदर में कश्मीर रूहदार का वो रोल जो कहता है झेलम भी है, चिनार भी है, शिया भी मैं, सुन्नी भी मैं और पंडित भी मैं। रूहदार का किरदार जो कहने को एक भूत था पर आपको यकीन दिलाता है कि वो असल में है और आपके ज़मीर की आवाज़ है। और वह दूसरी ओर ऋषि कपूर के आखिरी फिल्म मुल्क जिसमें आज की तारीख को बयान करने की कोशिश की गई। भारत में मुसलमानों को देशभक्ति की दलील पूछी जाती है, एक वकील को किस कदर दहशतगर्दी के जुर्म में फंसाने की कोशिश की जाती है, जो किरदार मुराद मोहम्मद का निभाया है मौजूदा मुल्क के हालात बयां करते दिखाई देती है। जब अदालत में मुराद अली मोहम्मद कहते हैं क्या आपको मुराद अली मोहम्मद और उसामा बिन लादेन की दाढ़ी का फर्क मालूम नहीं होता? मुराद अली के किरदार में ऋषि कपूर कहते हैं यह मुल्क मेरा है, मैं अब्दुल हमीद से भी मुतासिर हुआ तो गांधी से भी मुतासिर हुआ, मदर टेरेसा से भी हुआ, इस मुल्क में पैदा होने का फ़ायदा भी हुआ और कुछ लोग हमें शक की निगाह से भी देखने लगे, पर सच्चाई यही है कि मुझे दफन घर के करीब उस कब्रिस्तान में होना है जो घर के बिल्कुल करीब है। भारत के मुसलमानों पर फिल्माई मुल्क आखिरी फिल्म रही और सच्चाई से रूबरू करते यह दोनों अदाकार इस दुनिया को छोड़कर चले गए। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।